ना लगाओ अब देरी, नहीं तो फिर ऐसा ना आ जाए कि आप लोग को टेंथ और ट्वेल्थ की लगानी पड़ी पुनः से फेरी। ठीक है, यदि देरी आप करेंगे तो निश्चित तौर पर बोर्ड एग्जामिनेशन में आपको फेरी फिर से लगाना पड़ेगा। डियर स्टूडेंट्स, ये एक वार्निंग नहीं है, ये आप लोगों के लिए एक रेगुलरली स्टडी के लिए एक मोटिवेशनल डोज है डियर स्टूडेंट्स, कि याद रखिएगा यदि आप लोगों ने देरी किया तो आपको फेरी तो लगाना ही पड़ेगा। मुश्किल से दो महीने का समय है, इसमें बिल्कुल भी लापरवाही मत कीजिए। देख रहे हैं आप लोग, जाकर देखिए बिहार बोर्ड का टाइम टेबल आप देखेंगे, आपका पूरा कान जो है एकदम सन का सन आप रह जाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे देखिए, बताइए टाइम टेबल कोई ऐसे बनाता है? चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह, बताइए ऐसे कोई टाइम टेबल बनाता है? लेकिन डियर स्टूडेंट्स ऐसे टाइम टेबल आया हुआ है। निश्चित तौर पर यदि आप लोग तैयारी नहीं करेंगे सही से तो इसका पश्चाताप केवल और केवल आपको ही करना पड़ेगा। ठीक है, और कोरोनी कोरोना के चक्कर में नौटंकी मत पालिएगा, कोरोना आ गया है नहीं होगा, होगा नहीं होगा, बिल्कुल एग्जाम की पूरी होने की संभावना पूरी है और एग्जाम होगा आपका। ठीक है, क्योंकि इस बार अगर कोरोना के लेकर अगर गवर्नमेंट में भी कोई नाटक किया ना तो लगभग दो तिहाई जनसंख्या जो है रोड पर आ जाएगी और लोग इतना उत्पात मचाएंगे ना कि सरकार को सरकार अपना संभालना दुर्लभ हो जाएगा। तो ये तो भूल जाइए कि एग्ज़ाम नहीं होगा, एग्ज़ाम कंफर्म होगा। तैयारी आप लोग रेगुलरली करिए। और बिहार बोर्ड के भी जो टाइम टेबल आ चुके हैं, टाइम में कोई गैपिंग नहीं दिया गया है, बिल्कुल भी समय नहीं दिया गया है। और यदि आप लोगों ने स्टडी नहीं किया तो इसका केवल और केवल पश्चाताप आपको झेलना पड़ेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन को मोटिवेशन, जो क्लास टेंथ के बच्चों के लिए और साथ ही साथ ट्वेल्थ के, ये क्लास ट्वेल्थ की बालिकाएं जो है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन है आज का ये, क्योंकि इसमें हम लोग बात करने वाले हैं गृह विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज के बारे में। और ये सभी प्रश्न जो होते हैं क्लास टेंथ की गृह विज्ञान की जो बालिकाएं हैं उनके लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो क्लास टेंथ का ये महत्वपूर्ण क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए है। देखिए पहला गृह विज्ञान का क्या अर्थ है, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है पहला, गृह विज्ञान का क्या अर्थ है। देखिए स्टूडेंट्स बात अगर हम लोग करें गृह विज्ञान का अर्थ क्या होता है, घर का व्यवस्थित ज्ञान। भाई घर का व्यवस्थित ज्ञान का मतलब आप लोग पहले ही जान गए कि घर के व्यवस्थित ज्ञान का मतलब जो घर के लिए जितने भी व्यवस्थित ज्ञान की जरूरत पड़ती है उसी को हम लोग गृह विज्ञान बोलते हैं। यानी गृह विज्ञान का अर्थ है घर का व्यवस्थित ज्ञान। इस तरह गृह विज्ञान का अर्थ गृह से संबंधित विभिन्न पक्षों, जैसे क्या हो गया, आवास की बात हो गई, ठीक है, आवास के बारे में हो गया, भोजन वगैरह के बारे में बात हो गया, वेशभूषा के बारे में हो गया आदि, ऐसे जितने भी तमाम चीजें जो गृह से संबंधित होती है, घर से संबंधित होती है, तो उसका व्यवस्थित अध्ययन जिसके अंतर्गत किया जाता है उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, गृह विज्ञान कहते हैं। ठीक है, गृह विज्ञान एक बहुत ही महत्वपूर्ण और मुख्य रूप से देखिए ये बालिकाओं के लिए है और गृहिणी, गृहिणी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि उनको घर का पूरा ज्ञान होना बहुत ही अति आवश्यक चीज़ है।
चलिए बढ़ते हैं हम लोग अब यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज में। अब दूसरे इंपॉर्टेंट प्रश्न की ओर। देखिए दूसरा इंपॉर्टेंट प्रश्न जो है आप लोगों का वो है आप सभी लोगों का बायोलॉजी से। बायोलॉजी से, और जानते हैं कि बायोलॉजी भी आप लोगों का मतलब गृह विज्ञान को हल्के मत लीजिएगा, उसमें बायोलॉजी भी आता है, बायोलॉजी कभी कभी उलझा देता है। कोशिका किसे कहते हैं? देखिए दोस्तों सेल क्या होता है। अगर पार्टिकुलरली हम बात करें सेल के बारे में तो देखिए बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ होता है, मतलब एक सूक्ष्मतम इकाई, सरलतम इकाई जो होता है दोस्तों, तो बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ जो होता है दोस्तों उसे ही हम लोग सेल बोलते हैं, ठीक है ना। और कोशिका के बारे में यदि हम लोग और थोड़ा अध्ययन करें तो यहाँ पर देखिए कोशिका के बारे में अगर हम लोग बात करें तो कोशिका सजीवों के शरीर की, कोशिका शरीरों के सजीवों के शरीर की रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है। देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है, जिसे हम लोग कोशिका कहते हैं, और प्रायः स्वतः जनन की सामर्थ्य रखती है। यह विभिन्न पदार्थों का वह छोटे से छोटा संगठित रूप है जिसमें वे सभी क्रियाएं होती हैं जिन्हें सामूहिक रूप से हम जीवन कहते हैं। तो ये डिस्टेंस बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है। और जैसे कोई भी सरलतम, जैसे कहा गया एक छोटे एक बड़ा मकान अगर हम लोग ले रहे हैं तो एक बड़े मकान में देखते हैं हम लोग कि क्या क्या चीज़ें का निर्माण करने में क्या क्या चीज़ें उसमें लग रही हैं। तो अगर हम लोग देखते हैं कि जैसे कोई एक मकान बना हुआ है, अगर पार्टिकुलरली हम लोग ईंटों को लेकर बात करते हैं, ठीक है ना, जैसे एक पूरा मकान बन गया उसमें ईंटों को देखिए हम लोग कि दस हज़ार ईंटें लगे हैं, तो उसमें पार्टिकुलरली जब आप एक ईंटे को उठाएंगे तो एक ईंटा जो होगा उसका क्या कहलाएगा, वही है समझ लीजिए कोशिका, बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ, ठीक है ना। तो उस मकान का जो बेसिक चीज था क्या था, वो एक ईंटा था, ठीक है डिस्टेंस, और ईंटों के जुड़ने से ही वो बना था। तो इस तरीके से आप एग्जाम्पल के थ्रू भी इसको अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। ये आप लोग का बायोलॉजी से रिलेटेड संबंध है और class 10 और ट्वेल्थ दोनों के लिए ही बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो बालिकाएं Home science है जिनका गृह विज्ञान, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन एडिशंस। और कम्पिटेटिव एग्जाम में भी यहाँ से देखने को प्रश्न आप लोग को मिलता है। आहार की परिभाषा लिखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है आहार। तो चलिए आइए हम लोग डिस्कशन करते हैं आहार के बारे में। डियर स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पर जब हम लोग आहार के बारे में पढ़ते हैं तो देखिए आहार की परिभाषा में हम लोग जब चलते हैं तो मानव द्वारा ग्रहण किया गया खाद्य पदार्थ जो मानव शरीर का पोषण करता है। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण, मानव द्वारा ग्रहण किया गया खाद्य पदार्थ जो मानव शरीर का क्या करता है, पोषण करता है। मानव शरीर का पोषण यानी पोषण के साथ संबंधित जितनी भी कमियां होती है उनको दूर करने का काम जो होता है वो मानव शरीर का होता है। तो मानव द्वारा ग्रहण किया गया खाद्य पदार्थ जो मानव शरीर का पोषण करता है क्या कहलाता है, सीधा सीधा उसे हम लोग आहार बोलते हैं, ठीक है ना। ये प्रश्न संख्या आप लोग का तीन हो जाएगा और इम्पोर्टेंट प्रश्नों में एक है, बहुत ही महत्वपूर्ण डिस्कस। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर डिस्कस मैं आप लोग के साथ एक नंबर डिस्कशन कर रहा हूँ, इस नंबर को ध्यान रखिएगा। नौ सौ पचास छः सौ नब्बे दो सौ पचासी सात नाम का जो नंबर आप लोग की स्क्रीन पर दिख रहा है, नौ सौ पचास छः सौ नब्बे दो सौ सतासी नाम का, इस नंबर पर डिस्कस व्हाट्सएप मैसेज कीजिए और मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने भी इस चैनल से हेल्प है उसे पाइए। और डिस्टेंस यूट्यूब पर आप लोग को फ्री में इतनी महत्वपूर्ण चीज़ें मिल रही है तो उसका लाभ खुद भी उठाइए और लोगों को भी लाभान्वित कीजिए और इसे दूर तक फैलाइए। DJ Sir का कहना है रेगुलर स्टडी के साथ ही साथ इस ज्ञान को दूर तक शेयर करते रहना है।
डियर स्टूडेंट्स, अपने पढ़ाई के प्रति बढ़ा दीजिए आप सभी लोग थोड़ा सा केयर, क्योंकि एग्ज़ाम भी अब आ गया है थोड़ा सा आप लोगों के नियर, तो बिल्कुल भी लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी आप लोगों की। रेगुलरली स्टडी कीजिए और कंटिन्यूसली कीजिए। कुपोषण किसे कहते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रश्न संख्या चार, कुपोषण किसे कहते हैं? देखिए कुपोषण क्या होता है। कुपोषण वाली समस्याएं जैसे देखेंगे वो ज़्यादातर बच्चों को में देखने को मिलती है कि ये बच्चा, जैसे कोई छोटा बच्चा है तो अजीब तरीके का उसके शरीर का बनावट वगैरह हम लोग जब देख लेते हैं तो हम लोग कहते हैं भैया ये लड़का जो हो गया है कुपोषण का शिकार हो गया है। देखिए शरीर के लिए आवश्यक संतुलित आहार लंबे समय तक नहीं मिलना ही क्या कहलाता है? कुपोषण कहलाता है। देखिए कुपोषण का मतलब होता है संतुलित आहार में कमी हो गया, ठीक है ना। आवश्यक संतुलित आहार जब नहीं मिलता है लंबे समय तक तो जो मतलब कहा गया कि सही तरीके से पोषण से रिलेटेड जितनी भी आवश्यक की चीजें थी, खाद्य सामग्री थे, वो नहीं मिल पाते हैं, तो वही कुपोषण कहलाते हैं। तो शरीर के लिए आवश्यक संतुलित आहार लंबे समय तक नहीं मिलना ही कुपोषण कहलाता है। कुपोषण का क्या होता है? जिसमें बच्चों और महिलाओं की रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या हो जाती है? कम हो जाती है। देखिए बच्चों और महिलाओं की रोग प्रतिरोधक क्षमता पर भी प्रभाव पड़ता है इसके वजह से, कुपोषण की वजह से, जिससे वे आसानी से कई तरह की बीमारियों के क्या हो जाते हैं, शिकार हो जाते हैं। तो कुपोषण की जानकारी होना अत्यंत जरूरी है। कुपोषण प्राय पर्याप्त संतुलित आहार के अभाव में होता है। देखिए मैंने पहले बताया कि जब संतुलित आहार मतलब जब जितने आहार की जरूरत होती है अगर पर्याप्त आहार नहीं मिल पाता है तो कुपोषण की जो समस्या होती है वो स्वाभाविक रूप से देखने को मिलती है, ठीक है दोस्तों। और ये इसके जो शिकार होते हैं मुख्य रूप से जो छोटे बच्चे होते हैं वो बड़े पैमाने पर इससे प्रभावित होते हैं। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक था डियर स्टूडेंट्स, इसको तनिक भी मिस मत कीजिएगा। और ये ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज को पाने के लिए, और मैंने ऑलरेडी बना रखे हैं डियर स्टूडेंट्स बहुत सारे, उन सभी को पहले आप लोग देखिए एक बार और कंप्लीट देखिए पूरा का पूरा। और यदि कोई प्रॉब्लम होता है तो मैं तो आप लोग के साथ हूँ ही लगा हुआ। DJ Sir लोगों के अंदर ज्ञान की पूंगी बजाने वाला, ना कि गानों का रिमिक्स बजाने वाला। अंकुरण से क्या आशा है? देखिए डियर ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अंकुरण से क्या आशा है, ये भी बहुत तेज पूछता है आप लोगों का। कच्चा या पकाकर खाने के लिए बीजों से छोटे छोटे पौधे जन्माना अंकुरण कहलाता है। देखिए कच्चा या पकाकर खाने के लिए देखिए बीजों को क्या किया जाता है, जैसे कहा गया चना को आप सुने होंगे, चना को जब भेज देते हैं, अगर आप उसको दो दिन तीन दिन नहीं खाते हैं ना, देखेंगे चना के अंदर क्या होता है, वो हल्का हल्का जड़ी की तरह आप लोग को देखने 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 को मिलने लगेगा, ऑटोमेटिकली उसमें बाहर आने लगते हैं जो छोटे छोटे मतलब एक डोरी की तरह। तो लोग अक्सर खाते हैं कि अंकुरित कहते हैं कि अंकुरित हो गया भैया, उसमें क्या हो चुका है कि अंकुरण हो ले लिया है। अंकुरण द्वारा किसी भी ऋतु में सलाद प्राप्त की जा सकती है। इसके अलावा अंकुरण घर पर या औद्योगिक रूप से किया जा सकता है। अंकुरित खाद्य पूर्वी एशियाई देशों में प्रमुखता से खाया जाता है। तो देखिए पूर्वी एशियाई जो देश हैं वहाँ पर प्रमुखता प्रमुखता से जो होता है वो अंकुरित अनाजों को खाद्य सामग्री में प्रयोग भी किया जाता है और बहुत ही पौष्टिक होता है डियर क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, पहली चीज़ तो कच्चा आप खा रहे हैं और उसके बाद छोटे पौधे, तो वहाँ पर वो बहुत ही ज़्यादा विटामिन के साथ होता है वो, ठीक है, विटामिन हो गया, प्रोटीन्स हो गया, उससे पूरा भरपूर रहता है वो। डियर ये रहा महत्वपूर्ण सेशन आप लोगों के लिए Home science का। आज का महत्वपूर्ण सेशन आप लोगों को कैसा लगा इसके लिए लिए कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर रखिएगा। और आप लोग का एग्जाम ज़्यादा दूर नहीं है, रेगुलरली एक से दो घंटे टाइम निकालिए और रेगुलरली क्लासेस जो हैं वो करते रहिए। DJ Sir Channel के साथ लोगों के अंदर ज्ञान की पूंजी बजाने वाला, ना कि गानों का रेमिक्स बजाने वाला। तो खुद भी लाभ उठाइए और लोगों को भी लाभान्वित कीजिए। ऑडियंस इस चैनल के हेल्प के रूप में इतना काम जरूर कीजिए कि इसे अपने क्लासमेट पर शेयर जरूर कीजिएगा। DJ Sir का कहना है रेगुलर स्टडी के साथ ही साथ इस चैनल का लिंक भी अपने क्लासमेट पर शेयर करना है, क्योंकि यूट्यूब के क्लास अगर देखा जाए बोर्ड एग्जामिनेशन के बच्चों के लिए तो एक दिन सभी बच्चों का फेवरेट जो चैनल बनेगा डीजे उसका नाम होगा DJ Sir, ठीक है। तो DJ Sir से दूर तक फैलाइए और यूपी के साथ ही साथ जो अदर स्टेट के बच्चे हैं उनको भी चैनल से लाभान्वित जरूर कीजिए। जल्दी मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।